नवश्कार दोस्तों मेरा नाम है प्रदीप चुहान और आप देखने मेरा चैनल खबराट कल किसी कारणवर्श आपसे मुलाकात नहीं हो पाई आज फिर हाजिरू एक नए विश्लेशन के साथ आपके सामने दरसल आज आपने सुबा से देखा होगा कि एक वीडियो है राहूल गांदी का बयान है दरसल मीडिया सोशल मीडिया यहां तक की अख़बारों ने भी कुछ अख़बारों ने उसको प्रमुकता से चापाए हलनकि बयान कोई नया नहीं है 15 मार्च का बयान है लेकिन आज सब ःटा सब्शों अपना काम करते अगर सीवेया अपना काम करती ऑपनाकाम करती तो यह डहीं होता तो उनको यह बी और सोचना चाहिए यह सब कर रहे हैं कि कि किसी ना किसी दिन मीडिया की सरकार बदलेगी है और फिर को हुद के और डिकालwai ये बाद क्या क्या करने वाले हैं वो आप देखेंगे रोज आपको breaking news देंगे और ये अधिकारी जो इनकी कटपुतली बने वे हैं ये भी आज कान खोन कर सुन लें एक-एक को कटगरे में खड़ा किया जाएगा वो कितना ही आला अधिकारी हो किसी भी agency का अधिकारी हो जिस तरह से इस देश में मजाक बनाया जा रहा है agency's का वो हम बरदाश्ट नहीं करेंगे सरकार बदलने दीजिए बहुत कुछ बदलेगा दरसल राहूल गांधी का ये बयान अचानक से सुर्ख्यों में इसलिए लाना पड़ा कि जिस तरह से Congress के एक बार फिर income tax की तरफ से अठारा सो से उपर करोड का अठारा सो करोड से ज्यादा कर नोटिस मिला है एक सीधा साधा पैटन दिख रहा है कि Congress को अगर पलिटिकली नहीं मार सकते तो आप आर्थिक रूप से इस पार्टी को खत्म करने की कोशिश की जा रही है ये पैटन समझ में आता है इसलिए रह राहूल गांधी की बात को दुरहा है और इस तरह के राहूल गांधी को धंकी नहीं दे रहे है या किसी तरह को उन्हें एक मैसेजिंग देने की बात है राहूल गांधी का ये पुराना पंद्रा दिन पुराना बयान Congress ने दुवारा Resurface किया मेडिया को इसको चलाना जब भी कोई विपक्ष में बड़ा नेता होता, जब उसे लगता है कि चीजें सीमा से पार जा रही हैं, तो इस तरह का संदेश देने का अकसर काम करते हैं, और ऐसा संदेश मेडिया के लिए ज्यादा होता है, इस बार मेडिया के साथ-साथ रहूल गांदी ने संदेश इजेंसीज को भी दिया है, और किन इजेंसीज को दिया है यह आपको मालू है जिनका वो जिक्र करते हैं, जो आज की डेट में सरकार का सबसे बड़ा हात्यार हो गया है, लेकिन कहानी यह है कि रहुल गांदी की इस मैसेज की जो सीहरन इस मैसेज की वयासे या इस चेतावनी की वयासे जो सीहरन पैदा हुई है उसका असर दिखने लगा है उसका असर ऐसे दिखने लगाए कि देखने में पहली बारी में आपको लगेगा कि राहूल गांदी का ये संदेश दरसल उन एजेंसी के लिए है जो विपक्षपे काम कर रहे है जिसमें ED है CBIA Income Tax है लेकिन इसका दूसरा अगर कंटेक्स देखें तो ये संदेश राहूल गा उन एजेंसी के लावा मीडिया के लिए भी था और कहीं न कहीं अपने सहयोगियों के लिए भी था एक संदेश देनी की कोशिश किया इसलिए इस मैसिज का दुबारा या इस बयान का दुबारा ऊपर आना और इस बयान के फिर अलग-अलग माइने निकालने एक सिहरन जो एंटी कॉंग्रस है उनके बीच हुई है जो कॉंग्रस को दबाने की कोशिश कर रहे थे वो चाहे बीजेपी है चाहे सहयोगी दल है इसलिए राहूल गांदी के इस बयान के माईने जब कॉंग्रस अलग तरीके से निकाल रही है और विपक्ष बाकी पार्टियां यान आप इंडिया गटभंदनी की जो सहयोगी है राहूल गांदी के साथ उनको नजरी से देखे तो वो किसी और नजरी से निकाल रहे है और बीजेपी कुछ और माईने निकाल रही है बीजेपी के कुछ लेगाओं कुछ नेताओं से बात हुई तो उन्होंने कहा कि राहूल का दरसल ये बयान पार्टी के अंदर भी बाचीत का एक कोटवल का विशय तो बना हुआ है क्योंकि इस तरह का बयान जब कोई नेता देता है तो समझ जाए कि पानी सर से उपर निकल चुका है लेकिन जो सिहरन की मैं बात कर रहा हूं वो सिहरन आज देखने को कहा मिली वो मि क्यों मिली वो इसलिए कि आप देख रहे हैं सीट बटवारे के नाम पर कॉंग्रेस के सहीयों की किस तरह से कॉंग्रेस को पुरा दबाने की कोशिश करें कॉंग्रेस जितना जुक सकती है उतना जुक रही है लेकिन उसके बावजूद उसकी पीठ पर गठबंदन के नाम इतना बोज डाल दिया जा रहा है कि कॉंग्रेस की कमर तूटने पर आ गई है अब लोगों ने कॉंग्रेस के खासकर कॉंग्रेस के लोगों ने माल लिहाई कि राहूल गांधी जो कह रहे हैं अब उसी रास्ते पर चलना होगा यानि कि हर एक चीज की सीमा होती है उस सीमा स जो कॉंग्रेस के साथ धोका हुआ है उस धोके से बाहर आने की अब कॉंग्रेस कोशिश कर रही है आपको मालू है कि बिहार में RJD ने बिना कॉंग्रेस से पूछे टिकेट बटवारा शुरू कर दिया और उसमें वो दो सीटे भी दे दी जिस पर कॉंग्रेस सबसे ज़्यादा दावा कर रही थी पूर्णिया और बिगु सराय पप्पू यादब जिन्होंने अपनी पार्टी कॉंग्रेस में मर्ज करी और पूर्णिया से टिकेट मागी थी और बेगू सराय से आपको मालूम है कनहिया कुमार लेकिन RJD नहीं मानी अब पपूय आदब को कॉंग्रेस ने सिगनल दे दिया है कि आप मैदान में उतरिए फ्रेंडली फाइट के नाम पे उतरिए और मैदान फदे करके दिखाईए दूसरी तरफ महराष्टर में भी है इवा कि उतर ठाकरे ने कॉंग्रेस से बिना पूछे वो सीटे भी अपने नाम कर दी जिस पर कॉंग्रेस दावा कर दी उसमें कुछ मुंबई की थी कुछ मुंबई के सबर की थी वहाँ भी हाई कमान की तरफ से एक इशारा मिल गए है कि फ्रेंडली फाइट के नाम पे ही सही लेकिन कॉंग्रेस पीछे नहीं अटेगी चार तारिकों आप पूर्णिया की जंता की भावनों के अनुकूल कॉंग्रेस की जंता पूर्णिया की धर्ती पर फाराय जाएगे कॉंग्रेस की जंता ही पूर्णिया में रहेगे और कॉंग्रेस की जंता ही देखे सबसे पहले मैं कॉंग्रेस नेतित्व का अभारी हूँ कि उन्होंने महरास्ट और मुंबई में कॉंग्रेस के कारकरताओं के दर्द को सुना और समझा चार जो विवादित सीटे हैं इन सीटों पर फ्रेंडली फाइट होनी चाहिए मैंने सुना ऐसा कोई प्रस्ताओ पार्टी के नतित्यों के तरफ से आया है यह प्रस्ताओ बहुत अच्छा है मैं इसका स्वागत करता हूँ इसका समर्थन करता हूँ और आपको याद होगा सबसे पहले मैंने यह बात यह प्रस्ताओ रखा भी था अब इस प्रस्ताओ के बाद जिस तरीके से सिवसना यूबिटी जिसको यहां बहुत ही लोकप्रिये तरीके से उबाठा के रूप में जाना जाता है उभाठा में जिस तरीके से एक नराजगी पैदा हुई है और उभाठा के जो अंतराश्चिय प्रवक्ता है उनने जिस प्रकार से कॉंग्रेस को धमकी दी है मैं कहना चाहूंगा इस धमकी के तहट नहीं आना चाहिए इस धमकी दबाव में नहीं आना चाहिए क्यों क्योंकि ये शिवसना को पता है उबाठा को पता है कि अगर कॉंग्रेस के सामने उनका केंडियेट खड़ा हुआ तो किसी भी हाल में वो जीत नहीं सकता शिवसना अपने दम पर कोई चुनाओ महराश्ट के किसी भी लोकसभा में नहीं जीत सकती एक बाद फिर से मैं पूरी जिम्मेदारी के साथ नमरता प्रुवक और हक के साथ कहना चाहरा हूँ तो जो बिलबिलाहाट है और जो नाराजगी है उबाठा में उसका कारण ये है कि उनको शिवसना का वोट खिसकने का डर लग रहा है और यहीं से कॉंग्रेस को कही ने कहीं अपनी ताकत पहचाननी पड़ेगी पार्टी के अंदर भी रहूल गांदी के इस मैसिज के पीछे चुपा मैसिज उन लोगों को दिया जा रहा जो पार्टी के अंदर पार्टी के खिलाफ काम कर रहे हैं और रहुल गांधी की नाराजगी अब पूरी पार्टी में साफ दिख रही है क्योंकि कहा जा रहा है कि रहुल गांधी ने टिक्टो के बटवारे से अपने आपको दूर कर लिया है की राहूल गांधी को लग रहा है कि जान बूज के इस पार फिर पार्टी को नुकसान करने की कोशिश की जा रही है जिस तरह से कुछ नेता अपने आप ही अपने मर्जी पे डिसीजन ले रहे हैं गटबंदन के साथ जिस तरह से एक बिहार के जो प्रदेश अद्यक्षय उन ऐसे मेरा हूल गांधी ने अपने आपको टिकेट बटवारों से दूर कर लिया है लेकिन ये मैसेज अब उनकी टीम इस मैसेज के जरिए उन्हें भी मैसेज दे रही है कि अब बहुत हो गया अब और नहीं सहा जाएगा अब घर के जैचन्दों को बाहर या तो खुद निक और उसका असर भी अब होने वाला है और इसी की वज़ा है आज आपको कॉंग्रेस में एक बदलाव दिखाऊगा आज के दिन जब सी चुनाओ के तारीक है नहीं सुए कि कॉंग्रेस बैक फूट की जगा पहली बार थोड़ी फ्रंट फूट पे आती नजरा रही है कॉंग यहां से खास करके इंकम डेक्श को कोई रहत मिलने वाली उम्मीद तो है नहीं इसलिए क्यों ना एग्रेसिवली इस चीज़ को टैकल किया जाए इसलिए यूद कॉंग्रेस के बहुत से कारी करता हूं नहीं आई टी आफिस के बाहर इस तरह आप कह सकते हूं कि एक तरह से प्रदर्शन किया जगा जगा पर प्रदर्शन किया लेकिन उससे भी ज़्यादा उस वक्त सुर्खियां बटोरी कॉंग्रेस ने जब पवन खेडा जो प्रवक्ता है वो जब अपनी प्रेस कॉंफरेंस में यह वाशिंग मशीन वाला पूरा एक नोटनकी कर रहे थे नोट आपने देखा होगा सोशल मीडिया तो नहीं दिखाए जब तो यह तरीका अब कॉंग्रेस को मुझे आज कॉंग्रेस के केंपेंड में आज मुझे डिफरेंट नजर आया और इसी एग्रेसिव केंपेंड में एक चीज और आपको बताना चाहूंगा वो प्रेंका गांधी का एक ट्वीट है प्रेंका गांदी ने आज जिस तरह से प्रधान मंत्री को सुप्रीम कोट या जुडिशरी को लेके जो एक 600 वकीलों की चित्थी ती और उस पे सुप्रीम कोट के उन 600 वकीलों की चित्थी पे प्रधान मंत्री का ट्वीट प्रधान मंत्री का उसको इंडो फैसले आ रहे हैं तो वो इस तरह का हटकंड आपना रहे हैं तो प्रेंका गांधी ने बाकाइदा एक ट्वीट करके इस पे अपनी राय जाहिर किया एक कह सकते हैं कि प्रधान मंतरी पर हमला किया दोसरी तरफ कॉंग्रस ने बहुत जादा एक आज और जो है सोशल मीडिया पर वाइरल करने की कोशिश की वो जाहिर सी वात है मैडम स्मृति इरानी का एक बयान के एक वीडियो है जिसमें स्मृति इरानी उत्रा खंड में गई थी विचारी कैमपेन करने के लिए लेकिन जब पत्रकारों ने उनसे अंकिता भंडारी सवाल पूछा तो देखिए कैस वज़ा तो होनी चाहिए न और वज़ा मुझे लग रही है वज़ा लग रही है कि जो ग्राउंड से रिपोर्ट सारी कॉंगरेस के लिए वो बड़ी पॉजिटिव आ रही है आपको मैं कोई सुनी सुनाई बात नहीं बताता आपके स्क्रीन पर ये चार जगा के वीडियो से है चार दुरिष्य हैं चार वीडियो है ये देख लिए लिजी ये चारों के चारों के उम्मीद्वार है जब कोई Почему सण के एंदाजा लगा लीजिए ऐक डिर्वे आपको कि संकेत जमीन से आ रहे हैं ये संकेत Congress को जितना आर्थिक रूप से सरकार ने दबाने की कोशिश किये, Income Tax ने दबाने की कोशिश किये, यह विज्वाल Congress को उतना ही, जिसको कहते है न संजीवनी का काम कररे हैille Congress को अखड़ा करने के लिए इसलिए कॉंग्रेस को लग रहा है कि फिलाल जो कॉंग्रेस कोशिश कर रही थी उसमें काम्याब हो रही है वो कॉंग्रेस कोशिश ये कर रही थी कि लोगों को कॉंग्रेस ये समझाने की कोशिश करे कि इस बार की लड़ाई या इस बार का चुनाओ कॉंग्रेस नहीं लड़ सकती इस बार का चुनाओ जनता को खुद लड़ना होगा और ये जो भीड दिख रही है लगता तो ऐसा है कि कम से कम इन जगाओं पर तो वो संदेश कॉंग्रेस का जा रहा है जहां जनता खुद से बाहर निकल रही है दोसरी तरफ बीजे पी में प्रेशानी यह पर अब आपे दो वीडियो बीजे पी के भी देख लीजिए एक है जाहिर सी बात है दोनों ऐसे राज्यों से हैं जहां बीजे पी घड़ कर दिये दूसरी तरफ टॉंक आजिस्थान से ही सुख भी जॉन पूरिया जो उनके उमीदवार है उनके गो बैक गो बैक के नारहे लग रहे हैं किस तरह से बीजेपी के अंदर सिर्फ उटवल हो रही है ये खबरे भी छुप नहीं रही है कितने ही नेता बीजेपी को छोड ठोड़ के कॉंग्रिस में आ रहे हैं खासकर के करनाटक और त्लंगाना में तो ऐसा लग रहा है कि तलंगाना में पूरी ब्यृ Congress को मिल रहे हैं इसले शायद Congress ने अब तैह कर लिया है कि अब जो होगा देखा जाएगा आइटी Account freeze इस सब को रोनेद होने की कोई फायदा नहीं इस सबसे कुछ नहीं होने वाला अब जो कुछ करना है फ्रेंट फूट पे सामने आके करना है बस अब इनतजार सिरफ इतना है कि राहुलगांधी या फिर सोणिया गांधी मलिक अरजन करके प्रीइंग का गांधी सचिन पाइलेट ये सब लोग मैदान में किस दिन उतरते हैं खास करके गांधी परिवार कब मैदान में उतरता है उसके बाद गेम चेंज होगी और दूसरा इंतजार तो वही आपको मालूम है कि अमेठी और राय वरेली से कॉंग्रेस किसे उतारने वाली है क्योंकि इन दो सीटों का असर सिर्फ यूपी तक नहीं रहेगा पूरे देश में पड़ेगा पूरे देश में मैसेज जाएगा जो भी कॉंग्रेस इन दो सीटों के लिए करती है फिलाल आज किस वीडियो में इतना ही उम्मीद करता हूँ अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजेगा दोस्तों साथ शेर कीजेगा और कमेंट